Hello my YouTube family, सभी को राधे राधे। फ्रेंड्स, एक बार फिर से मैं आपके लिए न्यू आइडिया लेकर आ चुकी हूँ और आज मैं आपके साथ थ्री आइडिया शेयर करूँगी, वो भी एक पुराने shirt से, जो कि हमारा जैसे कि बहुत सारे पीस होते हैं डैमेज हो जाते हैं। तो ये देखिए, ये किसी को देने के लायक भी नहीं है क्योंकि इसका जो कलर है वो एकदम निकल चुका है और जो इसकी ये पॉकेट है ये भी यहाँ से पूरी ख़राब हो चुकी है। तो आज हम इसका करेंगे रीयूज़। तो मैं आपके साथ थ्री आइडिया शेयर करने वाली हूँ। सबसे ज़्यादा आपको कौन सा आइडिया पसंद आएगा तो वो मुझे कमेंट करके प्लीज़ ज़रूर बताइएगा और आप प्लीज़ कमेंट ज़रूर किया करें जिससे कि मुझे पता चले कि आपको मेरे वीडियोज़ अच्छे लग रहे हैं या नहीं लग रहे हैं। और हाँ, कौन सा आइडिया सबसे ज़्यादा अच्छा लगा वो भी मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो चलिए रीयूज़ करते हैं इस shirt को।
अब जो सबसे पहला आइडिया है उसके लिए मैंने shirt को इस तरीके से बिछा लिया है और बिछाने के बाद में जो इसकी स्लीव्स हैं shirt की उन्हें मैंने अलग कर लिया है। और अलग करने के बाद में जो कॉलर के पास से ये ऊपर वाला पार्ट है उसे मैं इस तरीके से अलग कर लूँगी। और अलग करने के बाद में जो ये shirt है इसे दोनों साइडों से हम कर लेंगे ओपन, यानी कि जो ये सिली हुई है उसे हम कर लेंगे कट। तो इस तरीके से जो आगे वाला पैटर्न है ये हमारा देखिए अलग हो चुका है। अब इसे अलग करने के बाद में ऊपर जो कॉलर के पास से ये अनइवन है उसे हम सीधा करेंगे और इसकी जो पॉकेट है वो भी मैंने निकाल दी है। अब इसे निकालने के बाद इस तरीके से हमारे पास ये एक पीस आ चुका है। अगर आप shirt के पिछले हिस्से का यूज़ करना चाहते हैं तो उसका कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ अलग से एक फैब्रिक ले लिया है लाइनिंग के लिए और इसमें मैं बीच में जो आटा बोरी है वो लगाने वाली हूँ और इस पीस को मैंने रख लिया है। इसके चारों साइड में हम सिलाई लगाएंगे और बीच बीच में एक आधा सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरीके से मैंने इसमें देखिए सिलाइयाँ लगा ली हैं। और नीचे से ये देखिए जो ये पार्ट है तो ये फिनिश था, तो इधर मैंने जो फैब्रिक है और आटा बोरी है उसको अंदर की साइड में करते हुए इधर फिनिशिंग वाली सिलाई लगा दी है। और इससे सारे पीस को मैंने देखिए साइडों से कट कर दिया है। जो बोरी और लाइनिंग वाला पीस था उसको कट करके निकाल दिया है। अब कट करके निकालने के बाद में इसे हम तीनों साइडों से इस तरीके से डबल फोल्ड करते हुए फिनिशिंग वाली सिलाई लगा लेंगे। जैसे यहाँ फिनिशिंग हो रहा है तो इस तरीके से हम इसे चारों तरफ से फिनिशिंग वाली सिलाई लगा लेंगे। तो बस इस तरीके से डबल फोल्ड करना है और बस फिनिशिंग वाली हमें सिलाई लगानी है। तो मैंने यहाँ देखिए यहाँ लाइनिंग के लिए एक जो पुरानी साड़ी पड़ी हुई थी उसका यूज़ किया है। आप किसी भी फैब्रिक का यहाँ यूज़ कर सकते हैं, इसका कोई ये नहीं है कि आ, मतलब कोई वैसा ही अच्छा ही फैब्रिक होना चाहिए, क्योंकि ये अंदर छिप जाता है, तो इस वजह से आप यहाँ किसी भी फैब्रिक का यूज़ कर सकते हैं। और अब सर्दियाँ आने वाली हैं तो ये मैं बना रही हूँ एप्रन, तो आप बहुत ईजिली पुराने जो भी कपड़े होते हैं उनसे घर पर ही बहुत आसानी से इसे बना सकते हैं। तो ये देखिए हमें हमने ये तीनों साइडों से डबल फोल्ड करते हुए फिनिश कर लिया है। अब फिनिश करने के बाद में यहाँ जो ये बीच वाला पार्ट है जहाँ बटन लगी हुई है, यहाँ से हम फोर फोर इंच पर दोनों साइडों में निशान लगाएंगे। और दोनों साइडों में निशान लगाने के बाद में इस पीस को करेंगे हम उल्टा और जहां हमने फोर इंच का निशान लगाया है वहां से इस तरीके से हम इस फैब्रिक को पीछे वाली साइड में मोड़ देंगे। तो यहाँ मैंने इस मोड़ के पिनअप कर दिया है और दूसरी वाली साइड में भी जो फोर इंच का निशान लगाया है वहाँ से हम इस तरीके से इसे यहाँ फोल्ड कर देंगे और यहाँ पिनअप कर देंगे। अब पिनअप करने के बाद में यहाँ हम लगाएंगे लगभग डेढ़ डेढ़ इंच पर या फिर आप सवा सवा इंच पर यहाँ इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ कर लीजिएगा। तो यहाँ ये देखिए हमने लाइन ड्रॉ कर ली है। अब लाइन ड्रॉ करने के बाद में यहाँ लगानी है हमें सिलाई। तो दोनों साइडों में हम यहाँ सिलाई लगा लेंगे और ये दोनों साइडों में मैंने सिलाई लगा ली है। अब सिलाई लगाने के बाद में हमारे पास घर में बहुत सारी डोरियां वगैरह पड़ी होती हैं, तो आप कोई भी लंबी सी एक स्ट्रिप ले लीजिए और यहाँ से हमें दोनों साइडों में स्ट्रिप को इंसर्ट करना है। और इंसर्ट करने के बाद में ये हमारा जो एप्रन है वो बनकर एकदम तैयार है और इसे आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। तो देखिए बस इसे हमें इस तरीके से ऊपर से डालना है और डालने के बाद में इसे आप जितना नीचा रखना चाहते हैं, जितना ऊंचा रखना चाहते हैं उस तरीके से आप इसे रख सकते हैं। और यहाँ से बस हमें यहाँ नॉट लगानी है पीछे वाली साइड में। और ये बहुत ही सुंदर सा हमारा एक वेस्ट पुरानी हुई पुरानी वेस्ट shirt थी जो कि मेरे पास पड़ी हुई थी, उसका रीयूज़ भी हो गया और मुझे ये बहुत दिनों से चाहिए था तो मैंने ये बना लिया है। तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसा बना है। और वाटरप्रूफ है, इसमें अंदर पानी बिल्कुल भी नहीं जाएगा और हमारे कपड़े गीले भी नहीं होंगे, तो सर्दियों में बहुत ज़रूरी था। अब दूसरा वाला आइडिया है, उसके लिए जो बैक पार्ट है shirt का वो लिया है मैंने और इसमें से मैं एक पीस कट करूँगी। तो यहाँ मैंने देखिए एक पीस कट कर लिया है जिसकी लंबाई बीस इंच है और जिसकी चौड़ाई चौदह इंच है। तो ट्वेंटी बाय फोर्टीन इंच का ये मैंने एक पीस लिया है और यहाँ मैंने फोर्टीन इंच की चैन ली है और एक लेना है हमें रनर। तो अब जो चैन का सीधा वाला साइड है वो मैंने नीचे की साइड रखा है और यहाँ मैंने इस तरीके से इस पीस के ऊपर सीधे पीस के ऊपर रख दिया है shirt के। और यहाँ मैंने लाइनिंग का पीस लिया है सेम इसी के बराबर का और यहाँ ऊपर से प्लास्टिक बोरी का सेम इसी के बराबर का पीस लिया है और इस पर लगा देंगे हम सिलाई। तो इस तरीके से मैंने सिलाई लगा ली है। अब चैन का जो एक पार्ट है वो हम इस तरीके से निकाल लेंगे और निकालने के बाद में दूसरी वाली साइड है वहाँ भी सेम इसी तरीके से हम इसे अटैच करेंगे। तो अटैच करने के लिए देखिए जो ये shirt का पीस है सीधा और उसके ऊपर जो चैन का पीस है उसे हम इस तरीके से रखेंगे और लाइनिंग वाला पीस रखेंगे, ऊपर से प्लास्टिक बोरी का रखेंगे और यहाँ हम सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद देखिए लाइनिंग का और shirt का पीस है वहाँ से इसे हम इस तरीके से सीधा कर लेंगे और सीधा करने के बाद में ये देखिए जो चैन है वो हमारी बाहर आ चुकी है। अब यहाँ हम लगाएंगे दाब सिलाई। तो दोनों साइडों में जो चैन वाली साइड है वहाँ हम दाब सिलाई लगा लेंगे और दाब सिलाई लगाने के बाद में जो खुली ये ओपन साइड है वहाँ भी हम सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ सिलाई लगा ली है और बीच में भी दो सिलाइयाँ लगा ली हैं।
अब इसमें हम जो चैन है उसे यहाँ सॉरी रनर है उसे हम इंसर्ट करेंगे। तो इसको डालना बहुत ज़्यादा इजी होता है, पहले मैं वीडियो में आपको बता चुकी हूँ। बस इस तरीके से डालेंगे, दूसरी वाली साइड से निकाल लेंगे, फिर दोबारा से हम डाल देंगे और इस रनर को हम बीच में कर देंगे। तो इस तरीके से ये हमारा रनर इसमें इंसर्ट हो चुका है। अब इसे हम कर लेंगे उल्टा। उल्टा करने के बाद में यहाँ चैन को हमें ऊपर की साइड में रखना है और नीचे की साइड में हमें वन पॉइंट टू इंच पर इस तरीके से दोनों साइड में निशान लगाना है और यहाँ लाइन ड्रॉ करनी है। इसी तरीके से दूसरी वाली साइड में यहाँ हम वन पॉइंट टू इंच पर इस तरीके से निशान लगाएंगे और लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब लाइन जो हमने ड्रॉ की है उन लाइनों को इस तरीके से पकड़ना है और आपस में इस तरीके से मिलाना है और जो फैब्रिक है उसे अंदर की साइड कर देना है। और यहाँ मैंने कर लिया इसे पिनअप। अब पिनअप करने के बाद में दोनों साइडों में हमें लगानी है सिलाई, तो सिलाई मैंने लगा ली है। आप इसे पाइपिंग से फिनिश करना चाहते हैं तो पाइपिंग से भी फिनिश कर सकते हैं। अब करेंगे हम इसे इस तरीके से सीधा। तो इस तरीके से ये हमारा पाउच बन चुका है। अब इसमें लगाने वाले हैं हम हैंडल। तो हैंडल के लिए यहाँ मैंने ये जो पीस बचा हुआ था इसमें से दो स्ट्रिप कट करूँगी, तो उनका मेज़रमेंट कुछ इस तरीके से है। तो यहाँ मैंने sixteen inch by three inch की दो स्ट्रिप ली हैं, दोनों साइडों से डबल फोल्ड किया, बीच में से फोल्ड कर दिया और हमारी ये स्ट्रिप बनकर तैयार है। अब इन्हें तैयार करने के बाद जो बैग हमने ये तैयार किया है वहाँ इसमें हमें बीच में मिडिल में इस तरीके से निशान लगाना है और जो निशान लगाया है उससे लगभग ढाई इंच इस साइड में और ढाई इंच इस साइड में हमें निशान लगाना है और फिर नीचे वाली साइड में हमें डेढ़ डेढ़ इंच पर निशान लगाना है। अब यहाँ इस तरीके से हमने जो स्ट्रिप तैयार किए हैं उन्हें इस तरीके से रखना है, सिलाई लगानी है, फिर ऊपर वाली साइड में हमें करते हुए इसमें फिनिशिंग वाली सिलाई लगानी है। तो इस तरीके से दोनों जो बेल्ट है वो मैंने अटैच कर ली हैं। इस तरीके से हमारा ये प्यारा सा एक शॉपिंग बैग है और स्टोरेज बैग है। आप जो भी काम के लिए इसे यूज़ करना चाहते हैं आप यूज़ कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं आप shirt में से ही बनाएं। अच्छा सा कोई फैब्रिक फैब्रिक लेकर आप उसमें से भी इस बैग को बना सकते हैं। तो ये भी आइडिया आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब जो थर्ड आइडिया है उसके लिए यहाँ जो स्लीव है उनको मैं यहाँ नीचे से इस तरीके से कट कर दूंगी। जो नीचे वाला खुला हुआ पार्ट है वो मैंने इस तरीके से कट करके दोनों का निकाल देंगे और जो बीच में ये सिलाई लगी है इसे भी यहाँ बीच में से हम खोल लेंगे। तो ये देखिए यहाँ मैंने इसे कट कर लिया है। अब जो दूसरी वाली स्लीव है इसको भी इसी तरीके से सेम हम कट कर लेंगे। अब हर shirt का अलग अलग मेज़रमेंट होता है, ये थोड़ा बड़ा छोटा बड़ा हो सकता है, तो इसमें कोई भी वो नहीं है, तो आप ले सकते हैं किसी भी shirt को। और यहाँ दोनों को एक साथ रख के यहाँ जो अनी अनइवन है उसे मैंने इवन कर लिया है और यहाँ इस तरीके से हम ऊपर से इसे शेप दे देंगे जो भी अनइवन है उसे, और यहाँ साइडों से भी हम इसे एकदम इक्वल कर लेंगे।
तो ये भी बहुत ही प्यारा सा एक बैग बनने वाला है। तो फुल वीडियो देखिएगा और वीडियो अच्छा लगा करे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करें। तो ये मेरा सिक्सटीन इंच बैठ रहा है। तो यहाँ इस तरीके से ये दो पीस मेरे तैयार हो गए हैं। अब इन दोनों को हम डबल फोल्ड करते हुए उल्टी वाली साइड में और फिनिशिंग वाली सिलाई लगा देंगे। और फिर यहाँ जो ये इसके हमने पीस कट किए हैं, यहाँ से जो इसके कफ हैं उन्हें हम इस तरीके से अलग कर लेंगे। तो एक मैंने जो कट किया है उसे बिल्कुल आ, मतलब पास से कट किया है और जो दूसरा वाला है उसमें थोड़ा सा shirt में से हमने कपड़ा बचाते हुए इसे कट किया है, क्योंकि इस आ, कफ को हम इसके ऊपर इस तरीके से रखते हुए इस पर हम सिलाई लगाएंगे। तो इस तरीके से भी मैंने ज्वाइंट कर लिया है। अब ज्वाइंट करने के बाद में ये देखिए ये भी मैंने फिनिश कर लिया है। और अब एक पीस लेंगे और इस पीस को हम यहाँ इस पर इस तरीके से अटैच करेंगे। तो अटैच करने के लिए देखिए यहाँ से टू फिंगर मतलब नीचे मैंने इसको रखा है, कफ जो हमने तैयार किए हैं उसे, और ऊपर से यहाँ से हमें लगभग डेढ़ इंच पर निशान लगाना है और नीचे वाली साइड से हमें लगभग ढाई इंच पर निशान लगाना है। और साइडों से हमें थोड़ा थोड़ा फैब्रिक छोड़ते हुए यहाँ चारों तरफ इसमें सिलाई लगानी है। तो इसमें मैं सिलाई लगा लेती हूँ। तो उसमें मैंने सिलाई लगा ली है। सिलाई लगाने के बाद में अब मैं दो यहाँ बेल्ट तैयार करने वाली हूँ। तो उसके लिए फिफ्टीन बाय थ्री इंच की टू स्ट्रिप ली हैं और उन्हें दोनों साइड से फोल्ड करते हुए और बीच में सिलाई लगाते हुए मैंने तैयार कर लिया है। अब जो ये हमने दो पीस तैयार किए हैं उनका मिडिल पार्ट इस तरीके से निकाला और निकालने के बाद में यहाँ मैंने डेढ़ डेढ़ इंच पर दोनों साइडों में निशान लगाया है। और निशान लगाने के बाद में जो हमने स्ट्रिप तैयार किए हैं उन स्ट्रिप को यहाँ रखना है और लगा रखने के बाद में यहाँ हम इन्हें अच्छे से मजबूती से सिलाई लगा के तैयार कर लेंगे। तो दोनों पीसों में हमें इसी तरीके से ये पीस तैयार करना है। अब बेल्ट लगाकर दोनों पीस मैंने तैयार कर लिए हैं। तैयार करने के बाद अब सीधे वाले पार्ट से सीधे वाले पार्ट को मिलाना है और यहाँ इसके तीनों तरफ हमें सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए इसके तीनों तरफ मैंने सिलाई लगा दी है। अब इस बैग को करते हैं हम सीधा और देखिए बहुत ही प्यारा सा एक हमारा आ, सब्जी वगैरह लेने के लिए ये बहुत ही प्यारा सा एक बैग बनकर तैयार है। तो मार्केट जाते हैं तो हम आ, जैसे कि कोई भी बैग ले जाते हैं और उसमें जगह नहीं होती है और फिर हम सोचते हैं कि और भी हमारे पास बैग, काश बैग होता, तो ये बैग आपका इतना ईजिली आपके किसी भी छोटे से कोने में आ जाएगा। देखिए इसे हम इस तरीके से फोल्ड करके कहीं भी किसी भी जगह बहुत ही आसानी से छोटी सी जगह में रख कर लेके जा सकते हैं। तो इस तरीके से बस इसे फोल्ड करना है और ये जो हमने इसमें बीच में कफ से बनाया था तो इससे ये अच्छी सी ये फोल्ड होके कहीं भी अच्छे से रख सकते हैं। तो ये देखिए कितना अच्छा सा प्यारा सा बैग बन के तैयार है। जब भी यूज़ करना है बस इस इस तरीके से हम इसे खोलेंगे और इसे हम यूज़ कर सकते हैं। और बहुत ही मजबूत बना है क्योंकि shirt के कपड़े एकदम मजबूत होते हैं, तो बहुत ही प्यारा मुझे तो लगा ये और सबसे ज़्यादा मुझे यही अच्छा लगा। आपको कौन सा आइडिया सबसे ज़्यादा अच्छा लगा तो मुझे कमेंट करके प्लीज़ ज़रूर बताइएगा और हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी किया करें। और आ, मैं आपके कमेंट्स का बहुत बेसब्री से इंतज़ार करती हूँ, तो प्लीज़ एक कमेंट भी किया करें जिससे कि मुझे पता लगा करे कि आपको मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं या नहीं अच्छे लग रहे हैं। तो फिर मिलती हूँ आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राधे कृष्णा।